जय हिंद दोस्तों, इस टॉपिक में हम समझेंगे कांटेक्टर क्या होता है, ये काम कैसे करता है, इसमें एन ओ एन सी point का क्या मतलब होता है और एन ओ एन सी point कैसे काम करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। यदि हम बिल्कुल आसान तरीके से समझना चाहते हैं तो ये मान लें कि कांटेक्टर एक स्विच है, जैसे कि हमारे घरों में टीवी, बल्ब, पंखा, इन सबको ऑन ऑफ करने के लिए लगे होते हैं। बस अंतर इतना है कि हम लोग घरों में लगे स्विच को अपने हाथ से ऑन ऑफ करते हैं, वहीं कांटेक्टर को ऑन ऑफ होने के लिए हमें power supply देनी पड़ती है। जैसे ही हम कांटेक्टर की कॉइल में power supply देते हैं वह ऑन हो जाती है। अब ये देखो, हमारे पास फोर पोल का एक कांटेक्टर है, सिंगल पोल का ये एक कांटेक्टर और ये घरों में लगने वाला स्विच है। अगर हमें कांटेक्टर की वर्किंग समझना है तो पहले इस स्विच की वर्किंग समझनी पड़ेगी। ये देखो, स्विच में दो पॉइंट हैं, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये। स्विच की सिर्फ और सिर्फ दो पोजीशन होती हैं, या तो ये ऑफ रहेगा या तो ये ऑन रहेगा। जब ये ऑफ रहेगा तो इस पॉइंट का इस पॉइंट से कोई कांटेक्ट नहीं रहेगा, मतलब जो power supply इस पॉइंट पर देंगे वह power supply इस पॉइंट तक नहीं पहुंचेगी। जब हम इसको अपने हाथ से ऑन कर देते हैं तो इस पॉइंट का इस पॉइंट से कांटेक्ट हो जाएगा। अब हम जो भी power supply इस पॉइंट पर देंगे वह हमें इस पॉइंट पर मिल जाएगी। अब हम कांटेक्टर पर आ जाते हैं। ये देखो, सिंगल पोल का कांटेक्टर है, इसमें ये दो पॉइंट हैं, एक ये, एक ये। ये भी स्विच की तरह दो पोजीशन में ही रहेगा, या तो ये ऑफ रहेगा या तो ये ऑन रहेगा। जब ऑफ रहेगा तो इस पॉइंट का इस पॉइंट से कोई कांटेक्ट नहीं रहेगा। ऑन होते ही इस पॉइंट का कांटेक्ट इस पॉइंट से हो जाएगा। जैसा कि हम पहले बता चुके हैं कि इसको ऑन ऑफ होने के लिए power supply की ज़रूरत होती है, तो उस power supply के लिए इसमें पॉइंट भी होने चाहिए। तो ये देखो, एक पॉइंट ये, एक पॉइंट ये, ये दोनों पॉइंट इसकी कॉइल के पॉइंट हैं जिसमें power supply देकर इसको ऑन ऑफ किया जाता है। ये coil 24 volt DC, 42 volt AC, 110 volt AC, 220 volt AC और 440 Volt ac, इनमें से किसी भी रेंज की हो सकती है। सभी कांटेक्टर में जो कॉइल के पॉइंट होते हैं उनको ए वन और ए टू से इंडिकेट कर दिया जाता है।
अब जैसे ही हम कॉइल वाले ए वन और ए टू पॉइंट पर power supply देंगे तो ये कांटेक्टर ऑन हो जाएगा। ऑन होते ही इस पॉइंट का कांटेक्ट इस पॉइंट से हो जाएगा। फिर जो भी power supply हम इस पॉइंट पर देंगे वही power supply हमें इस पॉइंट पर वापस मिल जाएगी। ये कॉइल कैसे ऑन ऑफ करा रही है, इसको समझने के लिए हम इस कांटेक्टर को ओपन कर लेते हैं। सबसे पहले हम ऊपर वाले पार्ट को खोलकर समझते हैं। ये देखो, खुलने के बाद इन दोनों पॉइंटों की एडजस्टिंग कुछ इस तरह दिख रही है कि जब ये ऑफ रहेगा तो इस और इस पॉइंट का कोई कांटेक्ट नहीं है। अब हम कॉइल वाले पार्ट को भी खोल लेते हैं। ये देखो, ये कॉइल और ये कॉइल के अंदर और कॉइल के दोनों साइड में एक पत्ती सी दिख रही है। अब हम जैसे ही कॉइल के ए वन और ए टू पॉइंट पर power supply देंगे तो कॉइल के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड बन जाएगा, जिससे ये पूरी पत्ती मैग्नेटाइज हो जाएगी, मतलब चुंबक बन जाएगा। जैसे ही इसमें चुंबक बनेगा तो इस वाली पत्ती को ये अपनी ओर खींच लेगी। जब पत्ती अपनी ओर खींच लेगी तो देखो इस पॉइंट का कांटेक्ट इस पॉइंट से हो जाएगा। अब जो power supply हम इस पॉइंट पर देंगे वही power supply हमें इस पॉइंट पर मिल जाएगी। जब कांटेक्टर ऑफ है तो इस और इस पॉइंट का कोई कांटेक्ट नहीं है, क्योंकि ये पत्ती इन पॉइंटों को ओपन करके रखी है। ये देख लो, पूरी तरह से ओपन है, इसका और इसका कोई कांटेक्ट नहीं है। इसी कंडीशन को हम नॉर्मली ओपन कहते हैं। और जैसे ही ऑन किया जा रहा है तो इस और इस पॉइंट का कांटेक्ट हो जा रहा है, क्योंकि ये पत्ती दोनों पॉइंटों को क्लोज कर दे रही है, मतलब इन दोनों पॉइंटों को आपस में ये पत्ती जोड़ दे रही है। ये देखो, इसी कंडीशन को हम नॉर्मली क्लोज कहते हैं। एक बार प्रैक्टिकली कॉइल के ए वन और ए टू पॉइंट में power supply देख देकर देख भी लेते हैं कि सच में चुंबक बनता भी है कि नहीं। तो इस वायर को हम पॉइंट ए वन में और इस वायर को हम पॉइंट ए टू में जोड़ देते हैं।
अब इसको हम सॉकेट में लगा देते हैं। ये देखो, इसको ऑन कर दिया। अब हम अपना पेचकस इसके पास ले जा रहे हैं। ये देखो, इसमें चिपक जा रहा है, मतलब देखो चुंबक बन रहा है। अब स्विच को ऑफ कर दिया, देखो चुंबक खत्म हो गया। अब ये देखो मेरा पेचकस नहीं इसमें चिपक रहा है। अब तो पूरी तरह समझ में आ गया है ना कि कांटेक्टर भी एक स्विच ही है, बस इसे हमें अपने हाथ से ऑन ऑफ ना करके power supply देकर ऑन ऑफ करवाना है। अब एन ओ एन सी point को थोड़ा और डिटेल से समझते हैं। एन ओ का फुल फॉर्म होता है नॉर्मली ओपन, एन सी का फुल फॉर्म होता है नॉर्मली क्लोज। ये देखो, ये हमारे पास फोर पोल वाला कांटेक्टर है, इसमें कुल चार पोल हैं। एक पोल है ये तेरह और चौदह नंबर पॉइंट वाला, दूसरा है इक्कीस और बाईस नंबर वाला, तीसरा है ये इकतीस और बत्तीस नंबर वाला, चौथा है तैंतालीस और चवालीस नंबर वाला। इसमें दो पोल, एक ये तेरह और चौदह वाला और ये एक तैंतालीस और चवालीस वाला, ये दोनों एनओ पोल हैं। इसी तरह दो पोल, एक ये इक्कीस बाईस नंबर वाला और दूसरा ये इकतीस और बत्तीस नंबर वाला, ये दोनों एनसी पोल हैं। कांटेक्टर को ऑन ऑफ होने के लिए ये देखो पॉइंट ए वन और ये पॉइंट ए टू है। थोड़ा और डिटेल से एन ओ एन सी को समझते हैं। ये कांटेक्टर भी वैसे ही ऑन ऑफ होगा जैसे कि हम लोगों ने अभी सिंगल पोल को देख चुके हैं। इसमें जो चार पोल हैं इनकी कुछ एडजस्टिंग इस तरह की गई है कि जब कांटेक्टर ऑफ रहेगा तो पॉइंट तेरह का कांटेक्ट चौदह से और तैंतालीस का कांटेक्ट चवालीस से नहीं रहेगा, ये नॉर्मली ओपन रहेंगे। मतलब जो एनओ वाले पॉइंट हैं, ये एनओ वाले दोनों पॉइंट जब कांटेक्टर ऑन रहेगा, सॉरी जब कांटेक्टर ऑफ रहेगा तो इनका आपस में कोई भी कांटेक्ट नहीं रहेगा, ये नॉर्मली ओपन रहेंगे, इसीलिए इन्हें एनओ कहते हैं। लेकिन जो एनसी वाले पॉइंट हैं, इक्कीस का बाईस से और इकतीस का बत्तीस से कांटेक्ट रहेगा, मतलब आप रहने पर भी हम जो सप्लाई 21 में देंगे वही सप्लाई हमको 22 में मिल जाएगी और जो सप्लाई हम 31 नंबर पॉइंट में देंगे वह हमको 32 नंबर पॉइंट पर मिल जाएगी। इसीलिए इन पॉइंटों को नॉर्मली क्लोज्ड कहते हैं, मतलब एनसी पॉइंट कहते हैं। अब जैसे कॉइल के ए वन और ए टू पॉइंट में सप्लाई देकर कांटेक्टर को ऑन कराया जाएगा तो ऑन होने पर जो एनओ वाले कांटेक्ट हैं, मतलब तेरह नंबर पॉइंट का चौदह नंबर से और तैंतालीस नंबर पॉइंट का चवालीस नंबर पॉइंट से कांटेक्ट हो जाएगा। अब जो सप्लाई हम तेरह नंबर में देंगे वो सप्लाई हमको चौदह नंबर पर, और जो सप्लाई हम तैंतालीस नंबर पर देंगे वो सप्लाई हमको चवालीस नंबर पर मिल जाएगी। लेकिन जो एनसी वाले पोल हैं वो अब ओपन हो जाएंगे, मतलब इक्कीस नंबर पॉइंट का कांटेक्ट बाईस नंबर से नहीं रहेगा और इकतीस नंबर पॉइंट का कांटेक्ट बत्तीस नंबर पॉइंट से नहीं रहेगा। जो सप्लाई अभी कांटेक्टर के ऑफ रहने पर इक्कीस वाली बाईस पर मिल रही थी और इकतीस वाली बत्तीस नंबर पॉइंट पर मिल रही थी, वह कांटेक्टर के ऑन होते ही हमें नहीं मिलेगी। इसी तरह कांटेक्टर के ऑफ रहने पर जो सप्लाई तेरह वाली चौदह नंबर पर और तैंतालीस वाली चवालीस नंबर पर नहीं मिल रही थी, वह ऑन होते ही मिलने लगेगी। एन ओ एन सी वाले कांटेक्टर को बस इतना समझना है कि कांटेक्टर ऑन होने पर एन ओ वाले पॉइंट एन सी हो जाते हैं और एन सी वाले पॉइंट एन ओ हो जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि कांटेक्टर की पूरी वर्किंग आपको समझ में आ गई होगी। अगर आपको रिले के बारे में जानना है तो ऊपर आई बटन में जाकर वीडियो देख, देख सकते हैं। कांटेक्टर में ऐड ऑन ब्लॉक क्या होता है उसको मैं दूसरा वीडियो बना दूंगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए।